इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Xylopalm-P Nasal Drops is a medicine that helps clear and soothes the blocked nose, thereby relieving nasal congestion due to common cold, hay fever, or other respiratory allergies in children. Xylopalm-P Nasal Drops is meant to be used externally by nasal route only. इसे अपने बच्चे के डॉक्टर द्वारा बताए अनुसार नाक के दोनों छिद्रों में डालें। कोशिश करें कि अपने बच्चे की नाक में डालते समय दवा का कंटेनर उसके टिप को न छुएं। यदि ऐसा होता है तो दवा के कंटेनर को फिर से भरने से पहले टिप को गर्म पानी से धो लें और साफ टिश्यू से सुखाएं। दवा को दूसरे हिस्से पर लगाते समय एक नोस्ट्रिल बंद रखें और फिर अपने बच्चे को जोर से सूंघने के लिए कहें ताकि यह सुनिश्चित हो सके कि यह नाक में गहराई तक पहुंच गया है। एक बार हो जाने के बाद दूसरे नथुने के लिए दोहराएं। Xylopalm-P Nasal Drops provides quick relief, approximately within 2 minutes that lasts for several hours, यानी कि up to 10 hours. आपके बच्चे के सोने से कुछ समय पहले अंतिम बार इसे लगाने की सलाह दी जाती है। यह केवल अस्थायी राहत प्रदान करता है, इसलिए इसे अधिक बार या निर्धारित से अधिक समय तक इस्तेमाल न करें। लंबे समय तक इसका उपयोग करने से दुष्प्रभाव हो सकते हैं। दूसरी ओर, दवा को अचानक बंद करने से कंजेशन गंभीरता के साथ वापस आ सकता है और आपके बच्चे की स्थिति खराब हो सकती है। इस दवा से नाक में जलन, नाक सूखना, बीमार महसूस करना, यानी कि मिचली आना, सिर दर्द या लगाई गई जगह पर जलन जैसे कुछ मामूली और अस्थायी साइड इफेक्ट हो सकते हैं। कुछ खुराकों के बाद ये एपिसोड कम होना शुरू हो जाते हैं। हालांकि, अगर यह साइड इफेक्ट बने रहते हैं या आपके बच्चे को परेशान करते हैं, तो बिना देरी किए डॉक्टर को यह बात बताएं। अपने बच्चे के डॉक्टर द्वारा बताए गए सभी निर्देशों और दवा के लेबल पर बताए गए निर्देशों का पालन करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।